लगातार हिंदुओं की भावनाओं को आहत करने की अपार सफलता के बाद में भावनाएं आहत करने का कार्य लगातार चल रहा है। जिस प्रकार से इरोज now, आरे नेटवर्क, उसके साथ ही साथ टाटा के टाइटन, इन सब ने मिलकर के जिस प्रकार से हिंदुओं को लगातार आहत किया, उनकी भावनाओं को आहत किया, साथ ही साथ इतिहास पर हमला करने के लिए भी कुछ लोग आए हैं जिन्होंने यह सिद्ध करने की कोशिश की है कि भारत को जो कुछ भी दिया है वो मुगलों ने दिया है। इन सभी के ऊपर हम बात करेंगे और बात करेंगे इनकी डिटेल में जा करके, और बात करेंगे एक ऐसे फोटोग्राफर के बारे में जिसने कि महिलाओं, भारतीय हिंदू महिलाओं के सशक्तिकरण को इस प्रकार से दिखाया है कि वो महिलाएं जिनको देवी का स्वरूप बताया गया है, उनका सशक्तिकरण केवल तब हो सकता है जब उनकी गोद में शराब की बोतल हो और हाथ में गांजा हो। इन सब पर हम मिलकर के बैठ कर के बातचीत करेंगे। इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए और हम आपको बताएंगे कि मुगलों ने आखिर भारत को दिया क्या है। नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। जिस प्रकार से हमने देखा कि अरे नेटवर्क जो भारतीय महिलाओं को मेटिंग डांस करता हुआ बताता है डांडिया के नाम पर, हमने देखा कि किस प्रकार से नवरात्रि में महिलाओं को अर्धनग्न दिखाता है इरोज now और ईद के मौके पर पूरे कपड़े पहना करके सलाम दिखाता है सलमान खान का। उससे आगे थोड़ा बढ़ते हुए एक और प्रोपेगेंडा हमारे सामने आया है, टू के जी राइस बैग कन्वर्टेड लोगों की कौम की तरफ से एक बार फिर से। मैं यहां पर बात कर रहा हूं Dia john की। Dia john है और उनके साथ में है जोहेब और जैकब। नामों से आपको पता लग गया होगा कि कुछ हैं जो दो दो रुपए में कन्वर्ट हुए थे और कुछ हैं जो दो दो किलो चावल के बदले कन्वर्ट हुए लोग हैं। इन लोगों ने फोटोग्राफी के नाम पर, चित्रांकन फिल्मांकन के नाम पर कुछ इस तरीके से भारतीय महिलाओं को दिखाने का प्रयास किया। और भारतीय महिलाओं से मेरा सीधा सीधा जिक्र जो है वो हिंदू महिलाओं से है। पहले तो आप पोशाक से समझ जाएंगे। दूसरी बात कि किराएदार कभी भी मालिक नहीं हो सकते हैं। और जो लोग काली गार्बेज जो पॉलीथीन होती है उसमें पैक होकर के 24-24 घंटे अपना जीवन व्यतीत कर देते हैं, 24 में से 24 घंटे, उन लोगों को हम क्या ही भारतीय संस्कृति से जोड़ करके देखें। Dia john ने एक फोटो प्रचारित किया, प्रसारित किया, रिलीज किया, जिसमें कि एक महिला जिसकी मांग में सिंदूर है, लाल साड़ी वो पहने हुए है, नीचे बैठी हुई है, गोद में उसके शराब की बोतल है और हाथ में गांजे वाली सिगरेट है जिसको वो बना रही है। यह दिखा करके उसने ये दिखाने का प्रयास किया कि जिस प्रकार से महिलाओं को देवी का रूप बताया जाता है, उनको सहिष्णु दिखाने का प्रयास किया जाता है, इससे महिलाओं की जो छवि है और उनका जो निजी जीवन है वो काफ़ी निगेटिव रूप से प्रभावित होता है। मैं यहाँ पर महिला सशक्तिकरण दिखा रही हूँ और महिला सशक्तिकरण सिर्फ इसमें हो सकता है कि महिला शराब पिए और वो गांजा फूके।
भला इसमें कौन सा महिला सशक्तिकरण हो रहा था और क्या ये महिला सशक्तिकरण उस समय पर नहीं होता है जिस समय पर उनको ये बता दिया जाए और ये पता लगा दिया जाए कि तीन तलाक का अधिकार केवल और केवल पुरुष को है। यानी कि जब पुरुष का मन करे कि वो किसी दूसरी औरत के साथ में गुलछर्रे उड़ाना चाहता है, जब उसका मन करे कि अपनी बीवी को किसी और के साथ में भी शेयर कर दे, तब वो उठ करके डिजिटली उसको तलाक दे सकता है और वो महिला किसी और के बिस्तर पर जाने के लिए मजबूर हो जाती है, और वो भी अगले व्यक्ति की, यानी कि अगला मौलाना है या कोई भी व्यक्ति है, उसकी इच्छा के खिलाफ वो कभी भी उसको तलाक नहीं दे सकती है, और जब तक उसका मन न भर जाए तब तक वो भी उसको तलाक नहीं देता है। यानी कि वहाँ पर इनको महिला सशक्तिकरण दिखता है। हो सकता है कि इनको वहाँ पर, क्योंकि फ्री सेक्स की डिमांड में रहते हैं, तो वहाँ पर इनको फ्री सेक्स जैसा कुछ दिखाई देता हो। पोर्न इंडस्ट्री के नाम पर महिलाओं को ज़बरदस्ती नंगा करके, उनको ज़बरदस्ती देह व्यापार में घुसेड़ने के, उनको नशे की गोलियां खिला करके, उनको शूट करके पूरे दुनिया के सामने दिखाने, इसमें उनको महिला सशक्तिकरण दिखाई देता होगा। लेकिन भारतीय नारियों को कम से कम इसमें बख्श देना चाहिए था, क्योंकि शराब पीना और गांजा पीना, इससे कोई सशक्तिकरण नहीं होता है, बल्कि दुर्बलीकरण आता है। यदि आप किसी से भी सुनिए कि शराब पीने के बाद में वो लोग भी हमने देखे हैं जो अच्छे खासे थे, बुद्धिमान लोग थे, वो भी सड़क पर चलते चलते नाली में गिरते हुए दिखाई दिए हैं। यही नहीं, शराब पीने के बाद में ज़्यादातर हिंसाएं होती हैं, शराब पीने के बाद में ज़्यादातर व्यभिचार होते हैं, बलात्कार होते हैं। शराब पीने के बाद में ही जो अच्छे खासे रिलेशन है वो टूट जाते हैं। यहाँ से भला कौन सा सशक्तिकरण आ रहा है? सशक्तिकरण में यदि आपको लगता है कि शराब पीने के बाद में जब वो अपने घर जाए, वहाँ पर उनका झगड़ा हो और वो झगड़ा होकर के परिवार बिखर जाए, खंडित विखंडित हो जाए, यानी कि पहले ही हिंदुओं में एकाकी परिवार चल रहा है और वो भी बिखर जाए, यदि आप इसको महिला सशक्तिकरण मानते हैं तो आपकी जो बुद्धि है वो कुंठित हो चुकी है। एक्चुअली ये इन लोगों का प्रोपेगेंडा आता है, हिंदू महिलाओं को बहका करके उनको पूरी तरीके से कुपित कर देना, उनको पूरी तरीके से अपने धर्म अपनी संस्कृति से विरुद्ध खड़ा कर देना और स्वयं उनका शिकार करना। और इस पूरे प्रोपेगेंडा में जो डिया का साथ दिया है वो दिया है जैकब और जोहिब ने। नाम से ही आपको क्लियर हो गया होगा कि ये कौन लोग हैं। यही नहीं, भारतीय संस्कृति और भारतीय इतिहास को भी विरूपित करने का कार्य शुरू हो चुका है। गुजरात हिस्ट्री नाम के एक ट्विटर हैंडल ने पोस्ट किया और बताया कि जलेबी, फालूदा, कुल्फी यानी कि जो बर्फ सा बनता है उसको भी मुगलों ने भारत को दिया था। इससे पहले कि मैं इसका पूरा का पूरा खुलासा करूं, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मुगलों ने भारत को दिया क्या है। मुगलों ने यहाँ भारत को अतिक्रमण, आतंकवाद, उसके साथ ही साथ पंचर की कला दी है। भारत को और भारत की मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक और हलाला, मुता निकाह और माले गनीमत यहाँ के काफिरों को दिया है। यहाँ के मंदिरों को तोड़ा है और यही नहीं, पाकिस्तान तक जो हिंदू आस्था है उसको नवरात्रों में भंग किया गया है। मुस्लिम महिला यदि किसी हिंदू के साथ शादी कर ले और वहां जाकर के देवी पूजन कर ले उस पर गंदी गंदी और भद्दी भद्दी गालियां लिखना सिखाया है। और यही नहीं, अगर फ्रांस कहीं पर भी अपने देश के खिलाफ चल रहे प्रोपेगेंडा के खिलाफ कुछ बोलता है तो उसका बाइकॉट करना सिखाया है। गुजरात हिस्ट्री के नाम से ट्विटर हैंडल ने जब ये बात पोस्ट की तो लोगों ने आकर वहां पर बहुत सारे एविडेंस प्रस्तुत किए और इनमें जो भी एविडेंस सबसे अच्छे मुझे लगे हैं उनको मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ। एक ट्विटर हैंडल है राज शर्मा के नाम से, उन्होंने बताया कि किस प्रकार से जलेबी भगवान राम के जन्म के समय पर भी बनी थी और उसको कर्ण शशकुलिका कहा जाता था। यही नहीं, उन्होंने बताया कि सेवनटीन सेंचुरी में महाराष्ट्र के एक ब्राह्मण हुए हैं रघुनाथ, और उन्होंने भोजन कौतूहल नाम से एक किताब लिखी थी, उसमें भी कुंडलिनी नाम से कुंडलिनी नाम से जलेबी को बताया था कि कुंडलिनी किस प्रकार से बनाई जाती है और ये कितनी मीठी होती है। उसके बाद में ट्रू इंडोलॉजी ने बताया कि चरपटी, यानी कि जो गुजरात हिस्ट्री है उसने कहा था कि चपाती बनाना भी मुगलों ने ही हमको सिखाया है। आप जरा सोचिए कि जो लोग कच्चा मांस खाते हों, जिन लोगों के पास में गेहूं तक ना हो उस समय पर, जिन लोगों को अपनी भूख से व्याकुल होकर के अन्य अन्य देशों में भटकना पड़ता हो, जिन लोगों के सपने में भी, यानी कि अगर आप 1500 साल पहली किताब उठा करके देखिए, उनकी हिस्ट्री उठा करके देखिए, आपको कहीं पर भी वहां पर क्या कोई भी किसी प्रकार का अन्न मिलता है, किस प्रकार से उनका जीवन यापन होता है और किस प्रकार की उनकी सोच और सपने हैं, उसमें भी कहीं पर रोटी दिखाई नहीं देती। और यहाँ पर इन्होंने हमें बनाना भी सिखा दिया। ट्रू इंडोलॉजी ने बताया कि चपाती को चरपटी कहा जाता था और यह उस समय से है जिस समय पर इस्लाम का उद्भव भी नहीं हुआ था, और यह अमरकोश में उस समय से ही अंकित भी है। इसके बाद में दिव्य कुमार सोती बताते हैं कि बर्फ़ी बनाने के लिए दूध, बिरयानी बनाने के लिए चावल, चावल आपको पता ही है बनता ही पैदा ही वहां पर होता है जहां पर पानी बहुत सारा हो, यानी कि जब जो खेत होता है वो पूरा तरावट से भर जाता है उस समय पर उसकी पौध लगती है। लेकिन यहाँ गुजरात हिस्ट्री ये बताने का प्रयास करता है कि बिरयानी मुगलों की देन है। तो दिव्य कुमार सोती कहते हैं कि बर्फ़ी बनाने के लिए तो दूध और बिरयानी बनाने के लिए चावल, मुरब्बा बनाने के लिए आंवला और जलेबी बनाने के लिए गुड़ चीनी मुसलमान जो थे वो रेगिस्तान से लेकर के यहाँ पर आए थे। आपको इतिहास और भूगोल की पूरी जानकारी होनी चाहिए। मैंने आपको बता ही दिया है कि इस्लाम ने यदि विश्व को कुछ दिया है तो उसके विषय में बहुत सारे चर्चाएं और बहुत सारे प्रैक्टिकल हमने ओसामा से लेकर बगदादी तक सारे देख रखे हैं और छिटपुट घटनाएं हम अपने क्षेत्रों में आसपास में देखते रहते हैं। हाँ, ये जरूर है कि कुछ लोग जो अपने इस 1400 साल पुराने दायरे से बाहर निकले हैं, जिन्होंने आधुनिक अत्याधुनिक शिक्षाएं प्राप्त की हैं, उन्होंने बहुत कुछ किया है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो उन्होंने पढ़ा है, दूसरों से जाना है। आप जरा सोचिए, आप जरा फर्ज कीजिए कि अरब देश जहां पर गर्मी से बचने के लिए ढंग से छांव वाले पेड़ तक ना हो, उस क्षेत्र में कोई इतना ब्लास्टिंग फ्रीजर बना देता है कि उसमें वो कुल्फी बना करके भारत लेकर के आता है। ये होता है वो प्रोपेगेंडा जो किसी संस्कृति को तोड़ने, किसी के धर्म, उसकी मान्यता और उसकी पहचान को खत्म करने के लिए रचा जाता है। आप लोगों को छोटी-छोटी चीज़ें अक्सर क्लिक नहीं करती हैं, नॉक नॉक नहीं करती हैं, लेकिन जो लोग इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं उनको ये चीज़ें स्ट्राइक करती हैं और ये स्ट्राइक करनी भी चाहिए। आज फ्रांस जिस स्थिति में है उससे पहले वो भी इन लोगों को शरण दे रहा था, और यदि आज वहाँ पर अतिवाद की पराकाष्ठा होने के बाद वहाँ के टीचर्स को, वहाँ के कार्टूनिस्ट को मारा जा रहा है, समाप्त किया जा रहा है, उसके बाद यदि वो आवाज़ भी उठा रहे हैं तो बायकॉट भी उन्हीं का किया जा रहा है और गाली भी उन्हीं को खानी पड़ रही है, तो वो भी आज अपने पूर्व के काल पर पछता रहे होंगे कि क्यों आखिर क्यों हमने इनको रिफ्यूजी कैंप बना करके दिए और क्यों आखिर क्यों हमने इनको शरण दी। भारत में भी इसी प्रकार से पिछले हजार साल से चल रहा है और पिछले सत्तर साल पहले एक अच्छा मौका था कि जब सब किराएदारों को उठा करके उनके कैंप में भेज दिया जाता, लेकिन नहीं भेजा गया। इतिहास अपने आप को दोहराता है और इतिहास एक बार फिर से अपने आप को दोहरा रहा है और हमें बता रहा है कि किराएदार एक बार फिर से फ्रांस वाली घटना दोहराते नजर आते हैं। फ्रांस के पास में शक्ति है, भारत के पास में क्या है, आपको सोचना होगा। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। यदि वीडियो आपको जानकारी से भरपूर लगे तो उसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। मेरे संग बोले Satya Sanatan वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।